नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि भारत सरकार ने सुरक्षा के लिहाज से, सुरक्षा के मद्देनज़र उनसठ चीनी एप्लीकेशंस पर Ban लगा दिया है। तो जो लोग इन एप्लीकेशंस का यूज करते थे उनको निराशा तो लगेगी, लेकिन देश की सुरक्षा का मुद्दा है तो आप लोगों को समझना चाहिए कि हमारे पास बहुत सारे ऐसे Alternatives मौजूद हैं जिनको हम यूज कर सकते हैं और हमें इन चाइनीज़ एप्लीकेशंस की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो कौन-कौन सी ऐसी एप्लीकेशन हैं जो इनको रिप्लेस कर सकती हैं, इसके लिए हमने एक लिस्ट तैयार की है, आप लोग देखें तो आप लोगों की इस परेशानी का सॉल्यूशन उसी के अंदर आपको मिल जाएगा। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले चाइनीज़ एप्लीकेशंस में हम बात करते हैं ब्राउज़र्स की। सबसे ज़्यादा यूज ब्राउज़र लोग करते हैं। तो जब हम ब्राउज़र की बात करेंगे तो चाइनीज़ ब्राउज़र है UC Browser, जो बहुत ज़्यादा यूज होता है। <clears throat> UC Browser को लोग यूज करते थे क्योंकि इसमें न्यूज़ वगैरह भी मिल जाते थे। तो UC browser, Dolphin browser, UC Turbo browser, इन सब की जगह आप यूज कर सकते हैं एपिक ब्राउज़र या जियो ब्राउज़र को। और इसके अलावा ये दोनों इंडियन हैं, ये दोनों इंडियन हैं। इसके अलावा आप गूगल क्रोम भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि देखिए गूगल क्रोम क्या है, गूगल का है। अब गूगल का है तो गूगल बहुत जानी मानी कंपनी है, सिक्योरिटी फीचर्स भी बहुत अच्छे हैं। इसके अलावा आप लोग अगर यूज करना चाहें तो फायरफॉक्स भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। फायरफॉक्स ये मोजिला का है, फायरफॉक्स। अगला देख लेते हैं हम, अगली जो एप्लीकेशंस हैं वो है डॉक्यूमेंट एप्लीकेशंस। डॉक्यूमेंट एप्लीकेशंस में आप क्या करते हैं, डॉक्यूमेंट्स, प्रेजेंटेशंस वगैरह बनाना, देखना, ये सारा यूज इसमें होता है। चाइनीज एप्लीकेशंस की जब हम बात करें तो W P S Office, W P S P D F reader, W P S P D F fill, W P S Office, यानी कि ये जो डब्ल्यू पी एस के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं ये चाइनीज हैं। इसकी जगह आप यूज कर सकते हैं Collabora Office, Google Docs, Microsoft Word और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, ठीक है। इन सारी एप्लीकेशंस की लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा देंगे, ठीक। इसके अलावा ZOOM एप्लीकेशन की बात करें, ZOOM शायद Ban नहीं किया गया है, लेकिन ZOOM भी चाइनीज एप्लीकेशन है, तो इससे भी आपकी सिक्योरिटी के लिए ये ठीक नहीं है, खतरा है। तो इसकी जगह आप यूज कर सकते हैं Google Duo, Skype, Microsoft team या एक भारतीय एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा प्रचलित हो रही है धीरे धीरे, से नमस्ते, ठीक है। अच्छा, इसमें एक बात आती है, Google Duo video calling application है, लेकिन अगर आप मीटिंग के लिए एप्लीकेशन देखना चाहते हो तो इसमें गूगल मीट का भी आप यूज कर सकते हो, अच्छी एप्लीकेशन है। ठीक है, आगे देखते हैं जो डॉक्यूमेंट स्कैनर एप्लीकेशन। तो देखिए डॉक्यूमेंट स्कैनर एप्लीकेशन में जब बात करें तो Camscanner सबसे पहले नंबर पे आता है और इसको बहुत सारे लोग यूज करते हैं, लेकिन अब यूज नहीं करना है। तो अब इसकी जगह आप यूज करोगे doc scanner, PDF creator, document scanner PDF creator, ये दोनों ही इंडियन हैं। या फिर इसके अलावा आप यूज कर सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट लेंस और एडोब स्कैन को। एडोब स्कैन बहुत ईजी है, आप यूज आराम से कर पाओगे, कोई दिक्कत इसमें नहीं होगी। Camscanner की तरह ही इसका यूज आप कर सकते हो। अब बात करते हैं चाइनीज़ गेम्स की। तो चाइनीज़ गेम्स बहुत सारे हैं, PUBG, rules of survival, desert survival, life after, creative destruction, critical ops, Fortnite, बहुत सारे हैं, किस किस को आपको बताएं। ठीक है, तो इसकी जगह आप नीचे जो गेम है इनको आप यूज कर सकते हो। इसमें इंडियन जो है वो स्कारफॉल और स्वैग शूटर। ठीक है, इंडियन एप्लीकेशंस के प्रति आपको थोड़ा जागरूक रहना पड़ेगा। वहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर रहे हैं तो उससे पहले ये देखें कि इंडियन ओरिजिन की है या बाहर की है। बाहर की है तो कहीं China की तो नहीं है। ठीक है, चलिए फ़ोटो एडिटर की बात करें तो फ़ोटो एडिटर में अगर हम देखें तो ब्यूटी प्लस वालों के लिए बहुत बड़ा सदमा है, क्योंकि वो अपनी शक्ल को बड़ा इम्प्रूव कर लेते थे फेस को। अब बात करें तो कौन-कौन सी एप्लीकेशन है जो आपको यूज नहीं करनी है। Air brush, air brush B N B नाम से भी ये आता था, ब्यूटी प्लस और यू कैम। ठीक है, बहुत फेमस एप्लीकेशन थी, बहुत ज़्यादा इनका तहलका था। इसकी जगह आप यूज कर सकते हैं B six twelve, Snapseed, Lightroom. Lightroom Adobe का है, एडोब का है, PicsArt, LightX photo editor, Adobe Photoshop. Adobe Photoshop का जो इजी वर्जन है वो फ़ोन के लिए अवेलेबल है। अच्छा, इसकी जगह आपको एक बात बता दें कि बहुत बेसिक एडिटर है गूगल का Snapseed, इसको भी आप आराम से यूज कर सकते हो। ठीक है, तो आप इनको चेक करें एक बार। और अगर आपको ब्यूटी प्लस के कंपटीशन में कोई चाहिए तो ब्यूटी प्लस के कंपटीशन में आपको पिक्स आर्ट या बी सिक्स ट्वेल्व मिल जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। शॉर्ट वीडियो एप्लीकेशन जो चाइनीज़ थी, मोस्टली चाइनीज़ ही थी, क्योंकि वो उन पे यही काम है, वो मुजरा करते रहते हैं दिन भर चाइनीज़ लोग। तो TikTok, Likee, VIGO, Kwai, snack video, Helo, Bigo, you video, Bigo magic. देखिए मैं आपको ये बात बता दूं कि इसमें इन्होंने मेंशन किया है Likee को भी Ban कर दिया है, इसलिए हमने यहाँ पे इसको मेंशन किया है, वरना Likee चाइनीज ओरिजिन का नहीं था, ये कहीं और का था, बेंगलोर का था शायद। ठीक है, बट गवर्नमेंट ने Ban किया है तो हो सकता है Likee का ओरिजिन चाइनीज़ हो, तो हम लोग इसको भी लिस्ट में इसलिए हमने रखा है। इनकी जगह आप क्या यूज कर सकते हो? देखो, इंडियन ओरिजिन के जो सॉफ्टवेयर हैं जो शॉर्ट वीडियो प्रोवाइड कराते हैं आपको, आपको सर्विस देते हैं कि आप शॉर्ट वीडियो उन पर डाल सको, तो ROPOSO, INJOY, डव मैश और मैड लिप्स, ठीक है। अब इसमें से ROPOSO और INJOY इंडियन ओरिजिन के हैं। अब यहाँ पर एक नीचे डाला हुआ है कि नॉट श्योर इंडियन, लेकिन ये मैंने चेक किया था तो ये शेयर चैट भी इंडियन ओरिजिन का है और बहुत अच्छा एप्लीकेशन है, ठीक है ना। लेकिन इसमें कुछ चाइनीज इन्वेस्टर्स हो सकते हैं, लेकिन यह इंडियन कंपनी है तो आप इसको यूज कर सकते हो। Shareit भी TikTok और Likee के तरह ही एक एप्लीकेशन है जिसमें आप शॉर्ट वीडियो बनाकर डाल सकते हो। डेटा ट्रांसफ़र के लिए आप में से बहुत सारे लोग Shareit और जेंडर का यूज करते हैं, लेकिन ये दोनों ही चाइनीज एप्लीकेशंस हैं। इसके अलावा जैपिया, जैपिया गो, देखिए आपको सोचना चाहिए जैपिया है तो जैपिया गो भी होगा, Shareit है तो शेयर मी भी सेम है उस जैसा ही, शेयर ऑल भी उस जैसा ही है। इनकी जगह आप क्या कर सकते हो, इनकी जगह आप जियो शेयर का यूज कर सकते हो, सेंड एनीवेयर का यूज कर सकते हो, या फाइल्स बाय गूगल, इसको गूगल फाइल्स भी बोलते हैं, इसका यूज कर सकते हो। इसके अलावा एक एप्लीकेशन और है जो इंडियन ओरिजिन की है, वो है शेयर फाइल्स। इसमें जियो शेयर और शेयर फाइल्स जो हैं ये दोनों इंडियन ओरिजिन है। ये गूगल फाइल्स गूगल का है और इसका ओरिजिन मुझे नहीं पता, लेकिन ये चाइनीज़ नहीं है, ठीक है। तो सबसे ईजी तरीका अगर हम आपको बताएं तो देखो, शेयर फाइल्स को डाउनलोड करने में आप एक बार को भ्रमित हो सकते हैं कि भाई ये Shareit जैसा इसका लोगो है तो दिक्कत हो सकती है। तो ईजी है सबसे, अब या तो जियो शेयर का यूज कर लें या फिर आप गूगल फाइल्स का यूज कर लें। गूगल फाइल्स बहुत ईजी है, ठीक है, इसको कनेक्ट करना बहुत ज़्यादा आसान है। वीडियो डाउनलोडर की जब हम बात करते हैं तो वीडियो डाउनलोडर में Snaptube, Vidmate, video downloader application and Tubemate, ये सभी चाइनीज एप्लीकेशन हैं। Tubemate का बहुत ज़्यादा लोग यूज करते हैं क्योंकि वीडियो आराम से डाउनलोड हो जाती है, लेकिन अब हमें सुरक्षा के बारे में भी सोचना होगा तो इन चीज़ों को यूज ना करें। इसके अलावा आप वीडियोडर को डाउनलोड कर लें या W W W dot free make dot com को सर्च करें। इसके बारे में, वीडियोडर के बारे में आपको बता दें कि ये प्ले स्टोर पर आपको नहीं मिलेगा, इसके लिए आपको गूगल पर सर्च करना पड़ेगा। आप वहाँ पर वीडियोडर सर्च करेंगे तो इसका ए पी के आ जाएगा और आप उसको इंस्टॉल कर पाएंगे, ठीक है। धीरे धीरे ये इंडियन एप्लीकेशंस भी प्ले स्टोर पर आराम से आ जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा चाइनीज एप्लीकेशन में AppLock, vault, Locket, smart app lock और एस गैलरी, ये एप्लीकेशंस हैं जो आपको एप्लीकेशन लॉक, कोई भी एप्लीकेशन आप लॉक करना चाहते हैं या कोई फ़ोटो हाइड करना चाहते हो तो उसमें हेल्प करेंगी। लेकिन इंडियन ओरिजिन की जो एप्लीकेशन है वो है hide photos, lock app, keep safe, नॉर्टन ऐप लॉक, ये नॉर्टन एंटीवायरस वालों की तरफ से है, लॉक माई पिक्स और ऐप लॉक। देखिए आप इनके फ़ोटो देख करके, लोगो देख करके भी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। ऐसा ना हो कि आप हाइड फ़ोटोज़ डाउनलोड कर रहे हो और हाइड फ़ोटोज़ की जगह आपने ये हाइड पिक्स वाला जो है वॉल्ट डाउनलोड कर लिया चाइनीज़। तो इसलिए आपको फ़ोटो देखकर, लोगो देखकर आप डाउनलोड करें। डिक्शनरी एप्लीकेशन की जब बात करें तो चाइनीज़ एप्लीकेशंस में U dictionary, Hi translate, translate all and translate on screen, ये एप्लीकेशन आपको डाउनलोड नहीं करनी है, आप इनको यूज ना करें। इसकी जगह आप इंडियन डिक्शनरी यूज कर सकते हैं, जो हिंखोज है, बहुत ईजी है। इंग्लिश हिंदी डिक्शनरी यहाँ पे आ रहा है, लेकिन मैं आपको इसका नाम बता देता हूँ। इसका जो नाम है वो है हिंखोज, H I N K H O J. तो हिंखोज आप डाउनलोड कर सकते हैं, बहुत ईजी है। शब्दकोश भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा हैं, डिक्शनरी डॉट कॉम और ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी। अल्टरनेटिव कीबोर्ड अब हम अगर देखें तो देखो भाई, कीबोर्ड तो वैसे मोस्टली लोग यूज नहीं करते China का। चाइनीज एप्लीकेशन जो है वो है गो कीबोर्ड, गो कीबोर्ड और मिंट कीबोर्ड। एक लॉन्चर भी हम लोग यूज करते थे कि गो लॉन्चर बहुत अच्छा था, लेकिन चाइनीज है तो अब उसका यूज नहीं करेंगे, ठीक है। तो कीबोर्ड की जब बात करते हैं तो इसमें बॉबल, देश कीबोर्ड और लिपिकार हिंदी कीबोर्ड, ये तीनों इंडियन ओरिजिन के हैं, इनको आप यूज कर सकते हैं। इसके अलावा आप एंड्रॉयड फ़ोन यूज कर रहे हैं तो गूगल कीबोर्ड उसमें इनबिल्ट आता है, उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं है डाउनलोड करने की। माइक्रोसॉफ्ट स्विफ्ट, जिंजर या फ्लैस्की या सॉरी फ्लेक्सी या गूगल इंडिक, इनको भी आप यूज कर सकते हो। बहुत सारे लोग करते हैं स्विफ्ट की को, और स्विफ्ट की नहीं तो गूगल इंडिक तो मोस्टली सभी करते ही हैं, ठीक है। चाइनीज एप्लीकेशन है कुकू एफ एम, जो स्टोरी बुक्स की सर्विस प्रोवाइड कराता है, तो आपको इसको यूज नहीं करना है। इसके अलावा आपके पास बहुत सारी ऐसी एप्लीकेशन है जो इंडियन है। देखिए प्रतिलिपि, प्रतिलिपि की दो एप्लीकेशन आपको मिलेंगी, एक रेड वाली और एक येलो वाली। येलो वाली में आप, येलो वाली में आप कॉमिक्स वगैरह पढ़ पाएंगे, ठीक है, और रेड वाली में आप स्टोरीज वगैरह, नॉवेल्स वगैरह पढ़ पाएंगे। इसके अलावा प्रतिलिपि की एक एप्लीकेशन ये ऑडियो स्टोरी बुक्स की भी है, ये प्र बना हुआ है, इसमें आप लोगो देख सकते हैं, ये यूँ करके ऐसे करके ये प्र बना हुआ है, उसके ऊपर बिंदी बनी हुई है, तो ये प्रतिलिपि है। Fifty thousand free e books and six audio books, Google Play books, Storytel और ऑडिबल, ये सारी की सारी चाइनीज़ नहीं है, आप इनको यूज कर सकते हैं। कुकू एफ एम को आपको यूज नहीं करना है। सिक्योरिटी एप्लीकेशन एंटीवायरस की जब बात करें तो डी यू नॉक्स, देखिए D U speed booster, D U cache cleaner, ठीक है ना, थ्री सिक्सटी, Three sixty antivirus, one security, ये सारे के सारे चाइनीज़ हैं, इनको आप यूज ना करें। इसके अलावा आप Jio security, Avast antivirus, A V G, Norton, mobile security, McAfee और एसेट, इनको यूज कर सकते हैं। बहुत से लोग यूज नहीं करते एंटीवायरस क्योंकि उनको लगता है कि एंटीवायरस डाउनलोड करेंगे तो वो खुद एक वायरस है। ऐसा नहीं है, आप लोग यूज कर सकते हैं। फ्री में आप जियो सिक्योरिटी यूज कर सकते हो, India का है। ऐसा थोड़ी ना है कि आप ये डाउनलोड कर लोगे तो मुकेश अंबानी का पैसा बढ़ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है, डाउनलोड कर सकते हो। वीडियो एडिटिंग एप्लीकेशंस की बात करें तो जो चाइनीज़ एप्लीकेशन है आपको बहुत ध्यान से देखने की ज़रूरत है। Viva video lite, YouCut, video show, video editor, Viva video lite, video maker, Viva cut, video editor, video maker, इनको आप ना यूज करें और इसकी जगह यूज करें video editor free trim music, ये India का है। इसके अलावा KineMaster, Adobe Premiere Clip, Power Director, Filmora Go, Magisto और क्विक। देखा जाए तो एडोब प्रीमियर और फिल्मोरा गो और काइन मास्टर, इनका यूज बहुत ज़्यादा लोग करते हैं, पावर डायरेक्टर का भी, ठीक है। चलिए एप्लीकेशन क्लोनर की बात करें तो पैरेलल स्पेस का यूज बहुत सारे लोग करते थे, जिससे कि एक ही फ़ोन में वो दो नंबर से WhatsApp चला सकें, ठीक है। तो इनका यूज आप ना करें। बहुत सारी ये चाइनीज़ एप्लीकेशन ऊपर वाली हैं, parallel space, dual space, multiple accounts, two accounts, dual apps और क्लोन ऐप, ये सारे चाइनीज़ एप्लीकेशन हैं, इनका यूज आप ना करें। इसकी जगह आप क्लोन ऐप का यूज कर सकते हैं, two multiple account, multi parallel या सुपर क्लोन। लेकिन मैं आपको बता दूं, इसकी जगह आप WhatsApp बिजनेस एप्लीकेशन का यूज कर सकते हैं। एक, एक आप WhatsApp चालू कर लें अपनी, और जो एप्लीकेशन WhatsApp की है उसमें, और दूसरा WhatsApp बिजनेस वाली में कर लें, तो आपको इन एप्लीकेशन की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। फ़ोटो एनिमेटर की जब बात करें तो फ़ोटो में कोई एनिमेशन आप ऐड करना चाहते हैं तो बहुत सारे लोग पिक्सा मोशन का यूज करते हैं, जो चाइनीज एप्लीकेशन है। लेकिन Pixa, Pixamotion and move pic की जगह आप यूज कर सकते हैं Geotropic, Enlight Pixaloop, story jet photo video maker, इनका यूज कर सकते हैं। ये अच्छी एप्लीकेशंस हैं सभी। आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, उनको भी अवेयर करें कि चाइनीज़ एप्लीकेशंस का यूज वो भी ना करें, और उनको भी बोलें कि वो भी इस वीडियो को शेयर करें, जिससे कि लोगों में जागरूकता आए और ये पहुँचे लोगों तक, जिससे कि वो चाइनीज़ एप्लीकेशंस का यूज करना बंद करें, ठीक है। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर भी करिए। Thank you.